तो बहुत बहुत स्वागत है आपका। पीछे आप देख सकते हैं क्रिस्टियानो Ronaldo की तस्वीर है, भैया बैलन डी'ओर हाथ में पकड़ा हुआ है, Trophies आप देख सकते हैं पीछे हैं। लेकिन आज आप कहेंगे कि भैया इन सारी बातों का जिक्र क्यों हो रहा है, तो इनका जिक्र इसलिए हो रहा है क्योंकि Ronaldo ने अपने करियर की 32 Trophies में से अपनी फेवरेट Trophy को भी चुना है और अपने 777 ओवरऑल Goals में से अपना फेवरेट Goal भी चुना है। तो अगर हम आपको सबसे पहले Trophies का कुछ दीदार कराएं क्रिस्टियानो Ronaldo की, देखिए जब बिल्कुल बहुत छोटे थे और बहुत छोटी सी उम्र में जो है सर एलेक्स उन्हें मैनचेस्टर यूनाइटेड ले आए थे, वहां पर उन्होंने कई सारी Trophies जीती, हमें पता है। इसके बाद वो रियल मैड्रिड गए तो वहां पर भी हमें पता है कि कितना बड़ा रोल रहा है उनका चैंपियंस लीग जिताने में, अगर आप ला लीगा भी देखें वो सारी चीजें। और इसके बाद अगर आप आगे बढ़े तो ये फीफा बैलन डी'ओर भी उनमें से एक है जिसमें क्रिस्टियानो Ronaldo ने एक जो है वो मैन यूनाइटेड में रहते हुए जीता था और उसके बाद बाकी के चार अगर आप देखेंगे तो वो मैड्रिड में आकर जीते हैं। इसके आगे भी अगर हम बढ़े तो इस बार तो कोपा इटालिया भी जीत गए, वो पहली बार था Ronaldo के रहते हुए यूवेंटस जब वो जीती। तो भैया Trophies तो बहुत सारी है, Trophies तकरीबन अगर आप सारे के सारे खिताब अगर गिनने चले जाएं तो 32 खिताब है, लेकिन इन 32 में से सबसे प्रिय Ronaldo को ये Trophy है। अगर आपको याद नहीं आ रहा है तो गले में वो जो मेडल पड़ा है उसको जूम इन करेंगे तो उसमें 2016 लिखा है। 2016 में क्या हुआ था? यूरो हुआ था, और यूरो हुआ था तो मतलब पुर्तगाल उस यूरो को जीती थी। और जब वो यूरो कप उन्होंने जीता तो Ronaldo ने एक इंटरव्यू में इस बात को माना है कि भैया सारी Trophies एक तरफ, लेकिन इस Trophy के तो अपने मायने हैं मेरे लिए, ये मैंने अपने देश के लिए जीती थी और ये मैं चाहता हूं एक बार और जीतना। यानी इस बार भी यूरो में हम जानते हैं भैया पुर्तगाल की टीम बहुत शानदार है, अच्छे खिलाड़ी कुछ उनके पास हैं, खासतौर पर अगर आप डिफेंस लाइन में बात करें, आगे फॉरवर्ड में तो खुद भैया के पास जिम्मेदारी होगी, Ronaldo भैया के पास। अगेन मैनचेस्टर यूनाइटेड के जो आ, हम बात कर रहे हैं कि भाई आ, ऐसे कुछ खिलाड़ी जिनके जिनके नाम पर शायद आ, हमें बिल्कुल भी सोचना ना पड़े दोबारा कि भाई अगर ब्रूनो फर्नांडिस का नाम वहां पर है तो बिल्कुल वो स्टार्टिंग इलेवन में जगह बनाएंगे ही। तो इसलिए Trophy जीत भी चुके हैं, सबसे प्यारी भी यही है, दोबारा भी जीतना चाहते हैं। तो ये तो हो गई बत्तीस Trophies में से एक सबसे प्यारी Trophy चुनना। लेकिन इसमें भी जब Ronaldo परेशान हो गए तो आप सोचिए जब उन्हें 777 ओवरऑल Goals में से एक Goal चुनना पड़े तो अगली तस्वीर के पास हम चलते हैं अब, क्योंकि यहां पर भी Goals की संख्या मैन यूनाइटेड के लिए उन्होंने कितने ही Goal स्कोर किए। उनकी वो फ्री किक जो डिप होती थी और सीधे नेट्स को छू जाती थी, रियल मैड्रिड के लिए उन्होंने रिकॉर्ड लगाए हैं, पुर्तगाल के लिए उन्होंने Goal स्कोर किए हैं, तो Goal मशीन तो वो है ही, इसीलिए उनका नाम 777 Goal हैं अलग अलग लेवल पे। लेकिन फिर एक Goal जब उन्होंने चुना और उसकी बात उन्होंने की तो ये तस्वीर सामने आती है 2018 क्वार्टर फाइनल अगेंस्ट यूवेंटस। जी हां, बारिश हो रही थी और इस तस्वीर को देखकर अगर आपको अब भी याद नहीं आया मैं किस Goal की बात कर रहा हूं, तो एक तस्वीर अगर और आगे जाएं तो ये आप देखिए, ओवरहेड किक इसे आप बोल लीजिए, कुछ लोग बाईसाइकिल किक भी कहते हैं।
Ronaldo कहते हैं जी इस गोल से आगे मैं कुछ नहीं सोच पाता। जब मेरे ओवरऑल Goals को आप देखते हो तो मुझे ये गोल खास तौर पर आप ये देखिए, ये हमने जब इसका एक डिस्टेंस कैलकुलेट करने की कोशिश की, उनका जंप तो आपको पता है कितना बड़ा जंप लेते हैं अगर हेडर करना हो, स्प्रिंग्स कहा जाता है, ऐसा बोलते हैं कि Ronaldo पे स्प्रिंग्स लगी हुई हैं। अपनी जो पेनल्टीज होती है उन्हें वो आ, हम जब कोई बहुत तेज मारता है तो फुटबॉल की भाषा में आमतौर पर आप कहते हो यार बुलेट मारा है इसने, लेकिन Ronaldo कहते हैं मेरी पेनल्टीज को आप रॉकेट कहिए क्योंकि वो इतनी तेज निकलती है। लेकिन ये जो उन्होंने ओवरहेड शॉट मारा था, इसकी आप डिस्टेंस देखिए, ये सात फीट सात इंच है, यानी अगर मैं भी खड़ा हो जाऊं तो मेरे ऊपर भी आपको एक फीट का बंदा और रखना पड़ जाएगा और उस पर भी आप कम से कम आपको छह इंच और जोड़ना पड़ेगा, तब जाके ये डिस्टेंस कैलकुलेट होता है। और सात फीट सात इंच की ये पूरी की पूरी जंप, जहां पर बॉल उन्होंने जो है फुट से मीट की है, वो डिस्टेंस है। तो इसीलिए इसके मायने बहुत ज्यादा खास हैं। उसके बाद बारिश हो रही थी, उसके बाद जिस तरह से जो हमने जनता देखी भाई कि भाई पूरे कंपटीशन में उस गोल स्कोर के बाद Ronaldo को जिस तरह का अभिवादन मिला कि भाई हर कोई ताली बजा रहा है, मतलब ट्यूरिन में भी लोग ताली बजा रहे हैं इस गोल को देखने के बाद, और वो जो है ना वो Ronaldo का दिल जीत ले गई वो पूरी की पूरी घटना। और उसी के बाद हमने देखा था कि किस तरह से फिर उसके बाद तो वो युवेंटस ही चले गए, तो उस गोल को Ronaldo ने अपना सबसे फेवरेट गोल चुना है। तो ये है जी बत्तीस Trophies में से सबसे बेस्ट Trophy जो थी वो यूरो 2016 की, और 777 गोलों में सबसे शानदार Goal 2018 quarter finals versus Juventus, वो जो ओवरहेड किक थी उनकी, वो उनका बेस्ट गोल है। आपको भी अगर ये लगता है, आपको लगता है कि भाई कोई और गोल भी है जो Ronaldo का बहुत जबरदस्त गोल है, तो आप जरूर कमेंट करके बताइए। या कोई ऐसी Trophy जो आपको लगता है नहीं यार यूरो तो ठीक है लेकिन ये Trophy भी बहुत दिलचस्प थी, तो उसके बारे में भी बताइए। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।